ॐ धृते दृंहवा। ॐ
धृते दृङ्गमा
ज्योक्ते संदृशि जिव्यासम्।
ज्योक्ते सन्दृशि जिव्यासम्
ज्योक्ते संदृशि जिव्यासम्।
ज्योक्ते सन्दृशि जिव्यासम्
ज्योक्ते संदृशि जिव्यासम्।
ज्योक्ते सन्दृशि जिव्यासम्
ॐ धृते दृंहमा।
ॐ धृते दृङ्गमा
ज्योक्ते संदृशि जिव्यासम्।
ज्योक्ते सन्दृशि जिव्यासम्
ज्योक्ते संदृशि जिव्यासम्।
ज्योक्ते सन्दृशि जिव्यासम्
ज्योक्ते संदृशि जिव्यासम्।
ज्योक्ते सन्दृशि जिव्यासम्
ॐ हे परमपिता परमात्मा,
हे परम पिता
हम यह पठन पाठन आपको प्राप्त करने और कराने के लिए साधन के रूप में करने जा रहे हैं।
हम आपको और कराने साधन के करने
इस कर्म को और इसके कर्म फल को भी आपको अर्पित करते हैं।
इस कर्म को और इसके कर्म फल को आपको अर्पित करते हैं।
ओम शांति शांति शांति।
ओम शांति शांति।
सबको सादर नमस्ते जी। देखिए, आज का जो मंत्र है बहुत ही सरल मंत्र है और बहुत ही अच्छी प्रार्थना है और सब लोग इसको चाहते हैं। ठीक है, क्या चाहते हैं कि धृते दृंघमा, कि हे धृति धृत्य परमात्मा, माने परम दृढ़ परमात्मा, मुझको भी आपके समान दृढ़ बना दीजिए। तो हम कैसे दृढ़ बने? तन से दृढ़ बने, मन से दृढ़ बने, बुद्धि से दृढ़ बने, आत्मा से दृढ़ बने। ठीक है ना? और व्यक्तिगत रूप से दृढ़ बने, पारिवारिक रूप से दृढ़ बने और सामाजिक रूप से भी दृढ़ बने, राष्ट्रीय रूप से भी दृढ़ बने, माने मजबूत बने। तो सब लोग चाहते हैं ना ये, क्यों जी? हर व्यक्ति चाहता है मैं शरीर से दृढ़ रहूं, स्वस्थ मजबूत रहूं, बलिष्ठ हृष्ट पुष्ट रहूं, मन भी मेरा बढ़िया काम करता रहे, बुद्धि भी दृढ़ रहे, आत्मा भी मजबूत रहे। ये दृढ़ता की प्रार्थना है। ऐसे ही हे परमात्मा मुझको दृढ़ बना दे, किसमें? मेरे कर्म में, मेरे धर्म में। कर्म अर्थात जो मेरा कर्तव्य कर्म है, जो मेरा धर्म है, मुझको उसमें दृढ़ बना दे, है ना। ये लिखते जाओ, किसमें किसमें दृढ़ता चाहिए। तो हे परमात्मा मुझे तन से, मन से, बुद्धि से, आत्मा से दृढ़ बना दीजिए। तो तन, मन, बुद्धि और आत्मा से दृढ़ बना दीजिए, ये प्रार्थना। फिर व्यक्तिगत रूप से और पारिवारिक रूप से और सामाजिक रूप से और राष्ट्रीय आर्थिक रूप से भी, हाँ आर्थिक रूप से और राष्ट्रीय रूप से, राष्ट्रीय दृष्टिकोण से मुझको दृढ़ बना दे, हम सबको दृढ़ बना दीजिए। फिर कर्म से दृढ़ बना दीजिए, धर्म से, कि हम अपने कर्म में दृढ़ रहें, हम अपने धर्म में, माने कर्तव्य कर्म में, धर्म में एक ही बात है। जो कर्तव्य कर्म होता है वही धर्म होता है, और जो सत्य न्याय का आचरण होता है वो धर्म होता है। तो हमें सत्य में, न्याय के, सत्य में, न्याय में, अर्थात धर्मपूर्वक आचरण में हमें दृढ़ बना दीजिए। फिर जप में, तप में, व्रत में हमें दृढ़ बना दीजिए। देखिए कहाँ कहाँ दृढ़ता चाहिए? जप में, तप में और व्रत में हमें दृढ़ बना दीजिए, ठीक है। और विवेक में, वैराग्य में, अभ्यास में हमें दृढ़ बना दीजिए। इन सब में दृढ़ता चाहिए। तो विवेक में, वैराग्य में और अभ्यास में हमको दृढ़ बना दीजिए। ऐसे ही ईश्वर प्रणिधान में, ठीक है, ईश्वर प्रणिधान में, तत्वज्ञान में और ईश्वर के गुणगान में हमको दृढ़ बना दीजिए। किसमें किसमें? ईश्वर प्रणिधान में, तत्वज्ञान में और ईश्वर के गुणगान में हमको दृढ़ बना दीजिए। तो ये दृढ़ता हेतु प्रार्थना है कि दृढ़ते दृढ़मा, क्योंकि हे परमात्मा स्वयं दृढ़ हैं। आप सत्य में, न्याय में, धर्म में हमेशा दृढ़ रहते हैं, अपने कर्तव्य कर्म में हमेशा दृढ़ रहते हैं, कभी विचलित नहीं होते, ठीक है ना। कभी हिलते भी नहीं हैं, ऐसे भी भौतिक रूप से भी दृढ़ हैं, टस से मस नहीं होते, कोई आपको हिला नहीं सकता है, कोई ऐसे डिगा नहीं सकता है, सब जगह स्थिरता पूर्वक दृढ़ता पूर्वक भरे हुए हैं, ठसा ठस भरे हुए हैं, एकदम समाये हुए हैं, सभी जगह समाये हुए हैं। ठीक है ना। ये कल ध्यान काल में मेरे यह आ रहा था कि ये परमात्मा सब दृढ़ हैं, कोई आपको हिला नहीं सकता है, सब जगह ठसाठस भरे हुए हैं, कोई आपको यहाँ से वहाँ सरका नहीं सकता है, खिसका नहीं सकता है, कहीं खिसकने के लिए जगह ही नहीं है, सभी जगह भरे हुए हैं। ऐसी कल अनुभूति हो रही थी। तो कल व्यापकता का अच्छा बोध हुआ कि परमात्मा एकदम सभी जगह व्यापकता, व्यापकता से भरे हुए हैं, दृढ़तापूर्वक सब जगह समाये हुए हैं, कोई स्थान उनसे खाली नहीं है। ठीक है जी। तो हे परमात्मा, इस प्रकार हमको दृढ़ बना दीजिए। आपके ध्यान में, प्रणिधान में, तत्वज्ञान में, सब में हमको क्या कर दीजिए, दृढ़ बना दीजिए। आपकी भक्ति में हमको दृढ़ बना दीजिए। भक्ति माने आज्ञा पालन में हमको दृढ़ बना दीजिए। तो इन सब में दृढ़ता हेतु प्रार्थना करें। फिर आगे कहा, ज्योक्ते संदृशि जिव्यासम, कि हे परमपिता परमात्मा, ते माने हम आपकी, ते माने आपकी, हम लोग, संदृशि सम्यक दर्शन में, ठीक ठीक दृष्टि में, है ना, ज्योक माने लंबे काल तक, चिरकाल तक, जिव्यासम जीते रहें। तो हे प्रभु, तेरे सम्यक दर्शन में हम दीर्घ काल तक जीवित रहें। ये दो बार कह दिया, जोक्ते संदृशि जिव्यासम, फिर कहा जोक्ते संदृशि जिव्यासम। तो हर व्यक्ति यही चाहता है ना कि मैं लंबे काल तक जीवित रहूँ और स्वस्थ होकर के जीवित रहूँ, निरोग बनकर के जीवित रहूँ, अपना काम स्वयं करते हुए जीवित रहूँ। तो ये सबकी इच्छा है कि मैं शरीर से स्वस्थ रहूँ, अपने कर्तव्य कर्म में दृढ़ रहूँ। मेरे यहाँ तक कि ये भी चाहते हैं कि मेरे घर में दृढ़ रहूँ। चाहते हैं ना जी कि मुझे कोई घर से हटा नहीं सके, मुझे घर से परमात्मा भी उठाए नहीं। चाहते हैं ना कि लंबे काल तक परिवार के साथ में आनंद से निवास करूँ, तो दृढ़तापूर्वक मैं घर में रहूँ, ये चाहते हैं। तो आप आज के हेडिंग क्या बनेगा, सब लोग क्या चाहते हैं, हर व्यक्ति क्या चाहता है? तो हर व्यक्ति यही चाहता है मैं सुखपूर्वक घर में दृढ़तापूर्वक जमा रहूँ, स्वस्थ होकर के रहूँ, लंबे काल तक जीवित रहूँ और सुखी रहूँ।
ये चाहता ना हर व्यक्ति। तो विषय क्या बन जाएगा? हर व्यक्ति क्या चाहता है, प्रश्नवाचक आ जाएगा। तो हर व्यक्ति ये चाहता है लंबे काल तक जीवित रहे, स्वस्थ रहे, निरोग रहे, सुखी रहे, समृद्ध रहे और दृढ़तापूर्वक इस स्थिति में रहे, कोई इसको हिला भी नहीं सके, कोई रोग उसको हिला नहीं सके। ये रोग भी हिलाते हैं, क्यों जी? जो बार बार रोग आते हैं क्या करते हैं? ये व्यक्ति को हिला देते हैं, डिगा देते हैं, हाँ, अपने कर्तव्य कम, कर्म से विचलित कर देते हैं, दिनचर्या को बाधित कर देते हैं। तो ये जो रोग हैं ये भी डिगाने वाले हैं, हमको दृढ़ रहने में कठिनाई उत्पन्न करते हैं, बाधा उत्पन्न करते हैं। तो ये परमात्मा हमको ऐसा दृढ़ बना दे कि कोई रोग हमको न घिर सके, स्वास्थ्य में दृढ़ बना दिए तो स्वास्थ्य भी हमारा अच्छा हो, ठीक है। तो स्वास्थ्य को मजबूत कर दीजिए। तो हर व्यक्ति ये चाहता है स्वास्थ्य उसका अच्छा रहे, सुखी रहे, स्वस्थ रहे, निरोग रहे, आनंदित रहे, कोई इसको दुख न आए। हर व्यक्ति यही चाहता है। तो आज के मंत्र में यही तो प्रार्थना है। तो देखो, इस स्थिति को बनाए रखने के लिए भी घोर पुरुषार्थ चाहिए। याद रखिए, जो जिसलिए हम प्रार्थना कर रहे हैं, इस स्थिति को प्राप्त करने के लिए, फिर इसको बनाए रखने के लिए घोर पुरुषार्थ चाहिए। उसके बिना आप इस स्थिति को न प्राप्त कर सकते हैं, न बना करके रख सकते हैं, ठीक है ना। ऐसे ही अपने कर्तव्य कर्म में भी दृढ़ रहने के लिए, ईश्वरीय नियमों में दृढ़ रहने के लिए भी पुरुषार्थ चाहिए, संकल्प चाहिए। बिना व्रत और संकल्प के कोई दृढ़ नहीं रह सकता है। तो इस प्रकार दृढ़ता है तो ईश्वर से प्रार्थना भी करें और पुरुषार्थ भी करें। और दृढ़ता चाहिए ईश्वर की भक्ति में, जिसको हम बोलते हैं समाधि सिद्धि ईश्वर प्रणिधानात्। ईश्वर प्रणिधान में दृढ़ता चाहिए तो समाधि मिलेगी। ये उपासना काल में आप ऐसे प्रार्थना करते हैं कभी जी पद्मनाभ जी कि हे परमात्मा मेरी समाधि लगा दीजिए, ऐसे बोलते हैं कभी? नहीं बोलते। ये बोलना चाहिए ना, ये बोलना चाहिए कि मुझे आपके दिव्य स्वरूप का साक्षात्कार करा दीजिए। कोई बोलते हैं ऐसे रुपेश जी? नहीं बोलते। मैंने अभी तो योग्यता नहीं बनी ऐसे बोलने की। ऐसे बोलने के लिए हिम्मत चाहिए ना भाई।
धमका देगा इसको सामने।
हिम्मत क्या चाहिए? जो उसके पास पहुंचेगा वही तो बोलेगा। कोई यहाँ आता है गेट में हमारे, आने पर बोलता है, दरवाजा खटखट करता है कि दरवाजा खोलो, दरवाजा खोलो। रोहतक में थोड़ी आवाज देगा, सीधी सी बात है।
क्यों जी? जो रोहतक में खड़ा व्यक्ति है, हमको बोलेगा, फोन करेगा कि भाई दरवाजा खोलो मैं आ गया हूँ?
नहीं
नहीं बोलेगा। जो यहाँ पर आकर खड़ा है वो बोलेगा भाई दरवाजा खोलो। तो ध्यान काल में जो इतना एकाग्र हो गया है, वहां पहुंच गया है, वो बोलता है कि परमात्मा मुझे आपका साक्षात्कार करा दो, मेरी समाधि लगा दो। हम भी आज से बीस साल पहले नहीं बोलते थे, आजकल बोलते हैं। अब ऐसा लगता है कि हाँ अभी इसके निकट है। ये प्रार्थना करते हैं कभी कि हे परमात्मा मेरे लिए योग चित्त वृत्ति निरोध को सिद्ध करा दो और तदा द्रष्टु स्वरूप अवस्थानम में मुझे स्थिर कर दो। ये प्रार्थना नहीं करते, मतलब भावना नहीं बनी है अभी। तो ये भी प्रार्थना करनी चाहिए कि हे परमात्मा मेरे योग चित्त वृत्ति निरोध को स्थिर कर दो, मुझे इस योग में दृढ़ कर दो, जिससे कि मैं तदा द्रष्टु स्वरूप अवस्थानम की स्थिति को प्राप्त कर सकूं, माने अपने आत्मस्वरूप में आपके स्वरूप में स्थित हो सकूं। ऐसी मुझमें दृढ़ता दो, ऐसी परिपक्वता दो, ऐसी पात्रता दो, ऐसी पवित्रता दो, ये सब चाहिए। तो बार बार प्रार्थना करें। एक सूत्र आया था ना वेदांत दर्शन में कि अंतःकरण जब तक पवित्र नहीं होगा उसका साक्षात्कार होने वाला नहीं है, है ना? क्या सूत्र है?
न सांप्राय
हाँ
और आनंदमय अभ्यास है एक अलग से।
हाँ, तो एक आता है न सांप्राय प्रतिभाति बालम, ठीक है ना, ये भी एक आता है कि ये जो ज्ञान ध्यान की बात करते हैं, तत्वज्ञान की बात करते हैं, ये सबको अच्छा नहीं लगता है। हाँ याद रखिए, आत्मा परमात्मा की बात, तत्वज्ञान की बात सबको समझ में भी न आए और लोग सुनने के भी न आए, ऐसा ही है। हाँ जी,
न बीज प्ररोहपि मलिन चेतसि
हाँ वो सही है। न बीज प्ररोपी मलिन चेतसी अजवत, अगर चित्त मलिन है तो यह आध्यात्मिक बीज का अंकुर भी नहीं फूटता है, आध्यात्म का अंकुर भी नहीं फूटता है। तो चित्त को पवित्र करो। इसलिए हमने प्रार्थना की थी पहले कि मुझे तन से पवित्र कर दो, ये तल से दृढ़ कर दो और मन से भी दृढ़ कर दो कि मन में पाप न घुस पाए। ये तो दृढ़ता है मन की, मन में विकार न आने पाए, ये मेरे मन को दृढ़ कर दो। तो मेरे तन को दृढ़ कर दो, मन स्वस्थ निरोग बलिष्ठ कर दो, और मन को दृढ़ कर दो मतलब मेरे मन को पवित्र कर दो कि इसमें कोई विकार न घुस पाए, काम क्रोध की भावना न आने पाए। ये है मन की दृढ़ता। और आत्मा को दृढ़ कर दो, बुद्धि को दृढ़ कर दो कि मैं उल्टा कोई निर्णय नहीं करूं, तो इस प्रकार से दृढ़ता के लिए परमात्मा से प्रार्थना इसमें है और दीर्घ आयु के लिए प्रार्थना है, है ना जी। स्वस्थ निरोग सुखी रहने की प्रार्थना है, ये दृढ़ता है। इन सब में मुझे परमात्मा आप दृढ़ बना दीजिए। तो अपने निर्णय पर भी दृढ़ रहें, ये भी चाहिए। जैसे आप यहाँ पर आए हैं पढ़ने के लिए, ब्रह्मचारी बने हुए हैं, अभी जो आपका निर्णय है, इस निर्णय पर भी आप दृढ़ बने रहें, ये प्रार्थना भी करनी चाहिए। हाँ जी, क्या प्रार्थना करनी चाहिए? कि हे परमात्मा, मैं अपने निर्णय में भी दृढ़ रहूँ, मुझको इतनी शक्ति दीजिए, बल दीजिए, शक्ति सामर्थ्य दीजिए। तो जब तक आप दृढ़ नहीं बनेंगे, इस मार्ग में आगे बढ़ नहीं पाएँगे। तो देखो, एक दृष्टांत है, आप सब जानते हैं, जैसे कि व्यायाम करने से शरीर दृढ़ बनता है, ऐसे ही ईश्वर प्रणिधान करने से आत्मा दृढ़ बनता है, ध्यान करने से आत्मा दृढ़ बनता है। जैसे व्यायाम से शरीर दृढ़ होता है, ऐसे ईश्वर प्रणिधान से, ईश्वर के ध्यान से आत्मा दृढ़ होता है। और जैसे पौष्टिक सात्विक खान पान से शरीर दृढ़ होता है, ऐसे स्वाध्याय सत्संग साधना से शरीर और मन और बुद्धि, आत्मा, ये सभी दृढ़ होते हैं। तो स्वाध्याय सत्संग साधना भी चाहिए, इनके माध्यम से दृढ़ता आती है आध्यात्मिक मार्ग में, योग पथ में।
आत्मा कैसे दृढ़ होता है?
आत्मा ऐसे दृढ़ होगा कि वो मन को वश में कर लेगा। मन कर रहा है ये करूँ, मन में आया कि ये खाऊं, ये पीऊं, वो देखूँ, ये सुख भोगूं, ये सुख भोगूं, ये मन कह रहा है। अगर आत्मा दृढ़ है तो बोलेगा नहीं, नहीं करना ऐसे, वो मन को वश में कर लेगा। ये है आत्मा का दृढ़ होना। अगर आत्मा दृढ़ नहीं है तो मन के वश में हो जाएगा, जो मन कहता है मन के पीछे पीछे चलेगा। और अगर आत्मा दृढ़ है तो मन को अपने पीछे चलाएगा। यह है आत्मा को दृढ़ करना। तो ये सब बिना ज्ञान ध्यान के, बिना जप तप व्रत के संभव नहीं है। तो इसलिए ईश्वर से प्रार्थना भी करें और पुरुषार्थ भी करें कि हे परमात्मा, हम तेरे संदर्शन में रहें। संदर्शन माने क्या है? अनुशासन में रहें और दीर्घकाल तक जीवित रहें। संदर्शन, सम्यक दर्शन माने अनुशासन, अर्थात आज्ञा पालन। तो तेरी आज्ञा का पालन करते हुए यम नियम का पालन करते हुए, अनुशासन में रहते हुए दीर्घकाल तक हम जीवित रह सकते हैं और जीवित रहें, ये प्रार्थना है। और इसके लिए पुरुषार्थ भी करें। तो जब तक हम ईश्वर से प्रार्थना नहीं करेंगे और पुरुषार्थ नहीं करेंगे तो सफलता मिलने वाली नहीं है। और प्रार्थना देखो, सबकी प्रार्थना समान नहीं होती है। एक प्राइमरी क्लास का बच्चा है, वो क्या प्रार्थना करता है? हे परमात्मा, मुझे पांचवी क्लास में फर्स्ट ला दो। उसकी प्रार्थना ये होगी। कोई जाता है टूर्नामेंट में, प्रतियोगिता में, हे परमात्मा मुझे टूर्नामेंट में या प्रतियोगिता में मुझे फर्स्ट ला दो, मुझे प्रथम स्थान दिला दो। कोई ओलंपिक वाला है, वो क्या प्रार्थना करेगा? मुझे ओलंपिक में गोल्ड मेडल दिला दो। उसकी प्रार्थना ये होगी। कोई व्यापारी है, वो कहे, हे परमात्मा मुझे अब इस नगर का सबसे बड़ा व्यापारी बना दो, मुझे व्यापार में बहुत अग्रणी कर दो, मेरे व्यापार को बढ़ा दो। किसी के पास बेटा बेटी नहीं है तो क्या क्या प्रार्थना करता है कि परमात्मा मुझे बेटा दे दो, बेटा बेटी मुझे दो। उसकी प्रार्थना ऐसी होती है। और जो आध्यात्मिक व्यक्ति है, जो ध्यान समाधि को बढ़ रहा है, वो कहता है कि मेरी समाधि लगा दो। वो कहता है कि मुझे आप परमात्मा का साक्षात्कार करा दो। तो हर व्यक्ति अपने स्तर के अनुरूप प्रार्थना करता है। ठीक है, अब आपकी प्रार्थना जो है वो आपके स्तर को दर्शाती है कि आपका स्तर किस प्रकार का है, आप कहाँ तक पहुँचते हैं, पहुँचे हुए हैं। जिसकी प्रार्थना जितनी उत्कृष्ट है, समझो उसका स्तर, उसका स्तर उतना उत्कृष्ट है, सीधी बात है। जब प्रार्थना ही नहीं कर रहे हैं तो पुरुषार्थ क्या करेंगे जी? जब मोक्ष के लिए प्रार्थना ही नहीं कर रहे हैं तो उसके लिए पुरुषार्थ भी क्या करेंगे? नहीं करेंगे ना। और आप बोलेंगे हे परमात्मा मुझको इसी जन्म में मोक्ष दिला दीजिए। अब उसके लिए कितना करना पड़ेगा आपको? अब जो भावना नहीं है, कामना नहीं है, तो प्रार्थना भी नहीं होगी। हर व्यक्ति इस प्रार्थना नहीं कर सकता, याद रखिए कि हे परमात्मा मुझको इसी जन्म में आपके मोक्ष पद को दिला दीजिए। ये सामान्य प्रार्थना नहीं है, ये उच्च स्तर के व्यक्ति की प्रार्थना है। जो विशेष जप ध्यान करता है, समाधि को अग्रसर हो रहा है, वही ऐसी प्रार्थना कर सकता है। सब लोग ऐसी प्रार्थनाएँ करने का सोच भी नहीं कर सकते हैं, सोच भी नहीं कर सकते, हिम्मत भी नहीं होगी। कैसे बोलेंगे? जैसे कि कोई पाँच साल का बच्चा है, पाँच साल का बच्चा जो है पचास किलो का वजन उठाने की सोचता है क्या? वो सोचता भी, सोच भी नहीं सकता है वो। पाँच साल का बच्चा है। हाँ, दस, बीस, पच्चीस टॉफी तो रख लेगा पॉकेट में, ये तो कल्पना करता हाँ मुझे कोई दे, मैं पॉकेट में भर लूँगा, ठीक है।
ठीक बात।
कोई बर्नी दे दे, बर्नी एक, बर्नी पिपरमेंट चॉकलेट टॉफी का तो भी रख लूँगा, वो उतना हिम्मत करता, हाँ एक बर्नी रख लूँगा, मुझे दे दो, है कि नहीं है। जो उसका प्रिय पदार्थ है खाने पीने का, दो चार पाँच दस पकड़ लेगा, इतना तो हिम्मत रखता है, भावना रखता है। और पचास किलो वजन कोई दी तो नहीं, वो कामना भी नहीं उसकी, उसका प्रयोजन भी नहीं, मैं क्यों उठाऊं भाई। एक बोरी गेहूँ है, वो सोचता कभी उठाने की, वो सोचता भी नहीं है, क्यों सोचेगा, न उसका प्रयोजन कोई है, न सामर्थ्य है। और जो बहुत बड़ा किसान है, देखो पहले ज़माने में ऐसे होता था, एक एक बोरी गेहूँ धान उठा करके यहाँ से वहाँ फेंक देते थे, खेत में उठाएँगे एक बोरी धान और बैलगाड़ी में लाद देंगे, रख देंगे। वो सोचते थे, उठाते भी थे, काम भी था, प्रयोजन भी था। और छोटा बच्चा का ना कोई प्रयोजन है, ना कोई काम है, ना वो सोचता है। तो ऐसे ही ये विवेक वैराग्य समाधि की बातें हर व्यक्ति नहीं सोच सकते, ठीक है ना। जिसका स्तर ऐसा ऐसा है, जो इतना योग्य है, वही इसकी सोचता है और वही पुरुषार्थ करता है और वही प्राप्त करता है। कल ही हमने पढ़ा था ना जी कि योगी ही उसको अपना विषय बनाते हैं, परमात्मा को, और उसको अपना विषय बनाते हैं तो प्राप्त करते हैं, सीधी बात है। सामान्य जन परमात्मा को अपना विषय ही नहीं बनाते, तो विषय नहीं बनाएँगे, प्राप्त क्या करेंगे। ये लोग क्या विषय बनाते हैं जो संसार के लोग हैं। रोज मुझे एक एक घंटा अभ्यास करना है शरीर का, ठीक है, क्यों मुझको राष्ट्रीय स्तर पर खेलना है, फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलना है। उनका विषय तो यह है, जो भी जिस विषय में, कोई कबड्डी में है, कोई पहलवानी में है, कोई कुश्ती में है, है कि नहीं, तो उनका विषय ये बना हुआ है, मुझको मेडल लाना है भाई, उसके लिए प्रयास करते हैं। तो उनका उसमें आकर्षण है, और आकर्षण होता है तो मेडल मिल भी जाता है। ये भी हमने पढ़ा था कि संसार वाले को सांसारिक कार्यों में, विषयों में अत्यंत आकर्षण होता है, और जिसमें आकर्षण होता है वही उसको प्राप्त होता है, सीधी बात है। किसी को स्त्री में आकर्षण है तो विवाह करेगा, सीधी बात है, वो उसको प्राप्त होगा। जिसका आकर्षण स्त्री में है वो क्या करेगा, विवाह करेगा, उसको स्त्री की प्राप्ति होगी, सीधी बात है। जिसका आकर्षण परमात्मा में है वो परमात्मा की तीव्र भक्ति करेगा और परमात्मा प्राप्त करेगा, समाधि लगाएगा। तो अत्यंत आकर्षण से परमात्मा भी मिलता है और अत्यंत आकर्षण से संसार के पदार्थ भी मिलते हैं, जो चाहिए। लेकिन संसार के पदार्थों को प्राप्त करने के लिए पुरुषार्थ करेंगे या इसको विषय बनाएंगे, इसमें आकर्षण रखेंगे तो बंधन में पड़ेंगे। और वही परमात्मा को प्राप्त करने के लिए पुरुषार्थ करेंगे, उसको अपना विषय बनाएंगे, उसके प्रति तीव्र आकर्षण रखेंगे तो मोक्ष प्राप्त करेंगे। तो ऐसी प्रार्थना करें कि हे परमात्मा मुझको मोक्ष पथ में दृढ़ बना दे, मुझे मोक्ष प्राप्त करने के लिए दृढ़ बना दे। यही जीवन का अंतिम लक्ष्य है। ये संसार वाले कितने घूमते रहे, घूमते रहे, घूमते रहे, एक दिन इस मार्ग में आना ही पड़ेगा। मोक्ष मार्ग में आए बिना जीवन की सफलता नहीं है, जीवन सफल नहीं होगा, सब भी दुखों से छूट नहीं पाएंगे। ठीक है, तो इसके लिए ये जो आध्यात्मिक साधन है इनको अपनाएं, परमात्मा से प्रार्थना करें कि हे परमात्मा मुझको मेरे मार्ग में दृढ़ बना दीजिए। और जो आपको, जो आपका दृढ़ धाम है, मोक्ष धाम, वो भी दृढ़ है, दृढ़पुरी, वहाँ पहुँचा दे, जहाँ पहुँच करके हमें कोई डिगा नहीं सकता, वहाँ से हटा नहीं सकता, लंबे काल तक मोक्ष में रहेंगे, दुख का स्पर्श भी नहीं होगा, वो अभेद्य नगरी है, हमको वहाँ पहुँचा दे। ठीक है, तो ये आज के मंत्र का सार है, भाव है। ओम शांति ओम शम। सबको सादर नमस्ते जी।